ओनलाइन बहुत सारी वराइटीज के बैटल रॉयल गेम मिल जाते हैं कुछ आपने खेले होंगे और कुछ के तो आपने नाम नहीं सुने होंगे इस वीडियो में मैं लाया हूँ टॉप फाइब बैटल रॉयल गेम जिन्होंने इस बैटल रॉयल प्लाटफॉर्म की हिस्ट्री ही चेंज कर दी इन्होंने बैटल रॉयल प्लाटफॉर्म में बहुत ही बड़ा कांट्रिबूशन दिया है और बैटल रॉयल प्लाटफॉर्म को एक नेस्ट लेवल पे ले गए हैं और इन में से कुछ गेम तो गल्ती से बने थे और इन गेम से उतना एक्सपेक्ट भी नहीं किया गया था लेकिन इन्हों ने उमीद से जारा तरीक की कमाई सो अब विदाउट वेस्टिंग अने टाइम लेट्स बिकेंग एंड वीडियो में आगे जाने सपहले मैं आपको एक चैनल की बारें बताना चाहता हूँ जिसका गेम प्ले मैंने इस वीडियो में आगे यूज किया है और उस चैनल का नाम है मैक्स मस्ती आप इसको एक बार विजिट कीजिए क्या पता आपको आपका फेवरेट कॉंटेंट मिल जाए सो जो बैटल रॉल गेम फिफ्ट नंबर पर है उसका नाम है फ्री फायर मुझे अच्छे से पता है कि आपको इस गेम के बार में पता होगा और अगर नहीं पता तो यह रहा इसका शौर्ट डिस्क्रिप्शन फ्री फायर एक बैटल रॉल गेम है जिसमें लोग उतरते हैं और आपस में फाइट करते हैं और लास्ट मैन स्टैंडिंग ही जीतता है अक्सर फ्री फायर को प्लेयर अनून बैटल ग्राउंड का अल्टरनेटिव माना चाता है मतलब जो लोग पब जी नहीं खेल सकते हैं वो फ्री फायर खेलें पर मैं ऐसा कंसिडर करके ना पब जी की बेस्ती करना चाता हूँ ना फ्री फायर की क्योंकि मेरे हिसाथ से पब जी एक अलग गेम है और फ्री फायर एक अलग पब जी का अलग मज़ा है और फ्री फायर का अलग मैंने दोनों ही गेम खेलें और मैंन ज्यादा रिकॉर्डमेंट वाला गेम है और फ्री फायर कम तो जो लोग पब जी का माजा नहीं ले पाते हैं वो फ्री फायर का जरूर लेते हैं और लेना भी चाहिए बट मैं तो यह कहूंगा जो लोग पब जी का माजा लेते हैं उन्हें भी फ्री फायर का माजा जरूर ल गेम की तरफ जो है एपेक्स लेजेंड सो कुछ और कहने से पहले मैं आपको ये बता दूँ कि ये गेम फैबुरियरी फोर 2019 में रिलीज हुआ था और इसने बहुत ही कम टाइम में इतनी पॉपिलियरिटी गेन कर ली जितना और कोई नहीं कर पाया मैं तो कहूंगा कि ये एक एक रिकोर्ड है एपेक्स लेजेंड आपके बैटल रोल एकसPkyお願いします को एक नेक्स लेवल पे ले जाता है एपेक्स लेजेंड आपकोastre बी मिल जाएगा और एपेक्स लेजेंड अभी तो सिर्फ PC के लेवलेवल है लेकिन इसे ग्रोथ के हिसाब से मुझे लगता है कि ये पब जी मुवाइल को रिलीज कर हर बंदे को पब जी का खेलने का एक मौका दिया इसलिए पब जी बहुत ही फेमस गेंग बन चुका है एपक्स लेजंड को डेवलप्ड किया है रिस्पॉन इंटर्टेन्मेंट ने और इसे पब्लिश किया है इलेक्ट्रोनिक्स आर्ट ने ये गेम Microsoft Windows, PlayStation 4, Xbox के लिए रिलीज हुआ है और अभी Mobile के लिए भी रिलीज होगा एपक्स लेजंड में आपको varieties of characters मिल जाते हैं वो भी different powers के साथ एपक्स लेजंड में आपको बहुत ही different types को और बहुत ही मजदार weapon मिलते हैं बहुत ही बड़ा map मिलता है और जो चाहें वो कर फिर अच्छा नहीं है बट मैं Mobile का इंजार कर रहा हूँ और होप करता हूँ कि ये एक low spec mobile के लिए भी काम करेगा तो यही कुछ वज़ा थी जिसमें एक पैस लेजंड अपने आपको third number पर stand करवा पाया है so let's jump on top 3 so जो battle royal game top 3 पर है वो है black house 4 black house 4 एक multi player first person shooter game है जो publish किया गया है अक्टिवीशन से ये worldwide publish किया गया था windows playstation 4 xbox के लिए October 12 2018 में call of duty black house 4 अपने previous black house गेम से बिलकुल अलग है call of duty black house 4 एक battle royal game है जिसमें हम online multiplayer खेल सकते हैं और इसी ग्राफिक बहुत insane है और यही वज़ा है कि ये top 3 पर है और इसकी popularity भी एक वज़ा है कि ये top 3 पर है इस गेम को worldwide बहुत सारे लोगों ने खेला है इससे पहले के call of duty black house जैसे black house 1, 2 & 3 स्टोरी भी बेस थे हैं और इनमें campaign mode था बट call of duty black house 4 में campaign mode की जगह battle royal mode लगा दिया गया black house 4 को iw engine से बनाया गया था और यह personally बहुत ही amazing गेम है so अब बढ़ते हैं top 2 battle royal game की तरफ और top 2 battle royal game है fortnite so fortnite online video game है developed by epic games जो 2017 में release हुआ था fortnite originally एक horror game में design किया गया था और हमें zombies like creature को मारना था यह starting से battle royal game नहीं था इसमें सिर्फ एक ही motive था team up and survive और stay alone and die but बाद में इसे battle royal game बना दिया गया जहां hundred plates एक साथ jump करते हैं और last man standing ही winner होता है यह बहुत जारा इसलिए famous हुआ था कुछ यह online steam पे free मिल जाता है और बहुत से लोग fortnite को बहुत जारा पसंद करते हैं यहाँ था कि पपजी से भी ज्यादा परसंद करते हैं पर बहुत से लोग fortnite को बहुत hate भी करते हैं इसकी graphics की वाय से बट मैं यह बता दूं कि इसकी shady कार्टूनी graphic का एक अलगी crazy है इसे originally बहुत ही amazing realistic graphic के साथ design किया गया था बट time के साथ इसे कार्टूनी graphic दे दी गई epic games वाले पागल थोड़ी ना है कि इसे realistic नहीं बना सकते थे बट उन्हों को इसे ऐसा ही बनाना था और यह graphics पपजी के graphic से ज्यादा महंगी है इस graphic के अलगी fan following है और बहुत ही ज्यादा crazy है इसलिए यह game बहुत ही popular हुआ इस game में material color करके आप building भी कर सकते हो मतलब आप different type के walls create कर सकते हो खुद ही जिससे fortnite एक अलगी strategy game बन जाती है आपको कैसे defense करना है और कैसे dodge यह आप में depend है इसमें आप छोटे से पेंडे से लेके पूरे घर तक को भी तोड सकते हो और यही जी इसे बहुत ही insane बनाती है so guys अब finally वक्त आ चुका है कि हम बात करें उस top game की जिस क्या हुआ क्या सोच रहो कि शौरिया बिना top game का नाम बता है जा कहा रहा है तो देखे मुझे पता है कि आपको पराज चल चुगा होगा कि top पे कौन है आखिर आप background music भी तो सुन रहे हैं अब यह मत कहिएगा कि आपको background music के बारे में नहीं पता खेर जिन लोग को battle royal की knowledge कम है और जिन लोग को सच में seriously नहीं पता कि यह कौन सा गेम है तो उनके लिए मैं बता दूं कि यह है player unknown battleground जो इस list में top पे stand करता है free fire एक game है एक एक ट्रेंड है बट player unknown battleground इन सबको सरपास करके एक revolution बन चुका है और मैं इस बात से बहुत ही serious हूँ player unknown battleground ने वो हर possible कोशिच किये कि वो हर घर में जा सके और हर कोई इस game को खेल सके यह starting मोटना famous नहीं था क्योंकि यह बहुत ही ज्यादा hardware requirement रखता था और इसको चलाने के लिए बहुत ही जारा hardware चाहिए था और इससे PC के लिए available था तो जारा लोग इससे access नहीं कर पा रहे थ सकते हैं तब से यह game एक revolution बन चुका है और अभी भी यह रूप नहीं रहा इसने रिसेंटली पबजी PC light और पबजी mobile light भी launch कर दिया है officially अब जो लोग बहुत ही कम requirement में भी PUBG खेलना चाते हैं अब वो भी खेल सकते हैं तो जो बच्ची-खुची कसर थी वो इसने पूरी कर अब PUBG को आगे बढ़ने से कोई ने रहो सकते हैं वैसे जितना आगे बढ़ना था यह शायद बढ़ चुका है इस गेम को नेरली हर लोग जानते हैं यहाँ तक हमारे प्रधान मंतरी मोधी जी भी जो इस गेम का नाम लेने से पीछे नहीं अटते हैं आप सब को यह तो परा चली चुआ होगे यह गेम टॉप पे क्यों है मुझे इसके लिए को एक्यूरेट रीजन बताने की जरूत नहीं है पब जी ने ऑनलाइन बैटर रोल की पूरी हिस्ट्री चेंज कर दिया और पूरा रेवल्यूशन ही चेंज कर दिया आज से कुछ सार पहरे तक बैटर रोल गेम के बारे में हर कोई जानता है अगर किसे पूर्स हो कि बैटर रोल गेम क्या है तो हर कोई सिर्फ एक ही जवाब देगा पब जी बैटर रोल का नाम लेते हैं जुमान पर पहला नाम पब जी कहीं आता है पब जी पीसी ने तो गेम ऑफ दियर होल नहीं किया बट पब ज मुवाइल ने Game of the Year का अवाड जीत लिया है पब जी मुवाइल और मैं ये डेफिनेटली कह सकता हूं कि पब जी मुवाइल मुवाइल का बेस्ट गेम है और मुवाइल गेमिंग की बात आती है तो पब जी टॉप पे आता है हां दूसरे प्लैटफॉंग में पब जी टॉप लीजिए और एक रेट कलर के सब्सक्राइब मार्क को शूट कीजिए ताकि वह ऐसे से ऐसा हो जाए मैं होप करता हूं आप मेरी बात समझ गया होंगे सो फाइनली थैंक्स और वाचिंग हैंड मैं बेट करता हूं कि आप इस वीडियो को देखने आतरण तब जी खोलेंगे झाल